अभी इस वीडियो में दोस्तों हम फैक्टर्स ऑफ 72 यानी बहत्तर के अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। देखिए इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी भी नंबर को प्राइम नंबर के मल्टीप्लाई के रूप में लिखना। तो इसके लिए क्या करेंगे आप, इसका कुछ ऐसा प्रोसेस करेंगे, अपना प्राइम नंबर से इसको डिवाइड करेंगे। यहाँ पे एक से दस तक के मैंने प्राइम नंबर लिखे हैं, क्या है दो तीन पाँच सात। अब इसमें जैसे हमने दो का भाग दिया, आप यहाँ साइड में लिख के दो का भाग दे सकते हैं, कितना तीन बार चला गया, कितना छः आ गया, माइनस किया एक आ गया, इस दो को यहाँ ले आए, कितना छः बार भाग चला गया, कितना बारह आ गया, फिर माइनस किया जीरो आ गया। देखिए दो का पूरा का पूरा भाग चला गया। यहाँ पे आपका सेंसफल जीरो आया, मतलब क्या है, यह संख्या आपकी दो से पूर्णतः विभाजित है, डिविजिबल है। जितनी बार आपका दोस्तों भाग जाता है, कितना छत्तीस बार गया, इसको यहाँ लिख देना है। फिर हम इसमें दो का भाग किए हैं, कितना अट्ठारह बार चला गया। आप ऐसे लिख के हर बार डिवाइड कर सकते हैं, मैं अभी डायरेक्ट डिवाइड कर रहा हूँ। फिर हमने अट्ठारह में दो का भाग दिया, कितना नौ बार चला गया। अब नौ में देखिए आपका दो का भाग नहीं जा रहा है, जब आपने नौ में दो का भाग दिया, कितना चार बार चला गया, आठ आ गया, माइनस किया, एक सेंस पर आ गया, यानी पूरा का पूरा भाग आपका नहीं गया है। तो फिर हम दो को छोड़ के किसके पास गए, तीन के पास। जब आपने तीन का नौ में भाग दिया, कितना तीन बार आ जाता है, फिर तीन में तीन का भाग आपका एक बार आ गया। ओके, तो यहाँ पे बहत्तर के हमारे पास क्या फैक्टर आ गए, ये आ गए। दो कितनी बार है, तीन बार, और तीन कितनी बार है आपका, दो बार है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने फैक्टर निकाल सकते हैं। वापस जब इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, बहत्तर ही मिलेगा।